अब खबरे विस्तार से चाले की खिड की तोड कर पुलिस को चकमा दे कर भागा था स्रीमान पुलिस अधिक्षक डीकल्यान चक्रवर्ती एवं अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक सचीकान कनकने अनुविभागी अधिकारी स्री प्रदीप सीह रानावत के निर्देश पत एक टीम गठीत की जिसमें थाना प्रभारी हाकम सीह पवार ने बलातकार के आरोपी राहुल पिता लक्ष्मन बारेला निवासी खेरदा को घिरफतार किया है आरोपी को मुखबीर की सुचना परथाना प्रभारी हाकम सीह पवार उप निरिक्षक राई सीह गुंडिया उप निरिक्षक चमपलाल सोलंकी अनिलतीवारी एवं टीम ने चोनपुर रोड ग्राम पिपल्या बुजुर्ग के पास आरोपी राहुल को रातरी साड़े ग्यार प्राबंदी कर गिरफतार किया फ्रेमान पुलिस अधिक्षक डिक अल्यान चक्रवर्ती महोदै ने आरोपी को पकड़ने वाली टीम को पुरस्क्रत करने की घोशना की इसको ही अपना चेनपुर और पिपल्या बुजुर्ग से कल रातरी पुने 11 बजे बढ़ा है और इसमें समसिक घटना में यह बता दूँ कि दिनाम के यह 17-9-18 को अपने घर खेरदा से बिना बताए चली गई थी उसका पिता बिहारी बारेला जिन्होंने जो यूठी चली गई 16 वर्सी उसके पिता बिहारी बारेला ने उसकी तलास की और नहीं मिलने पर वह 25 तारी को 25-9-2018 को यहां थाने में रिकोर्ड लिखाई थी पुलीस ने उसी तारतम में उसका संदे में नाम आया था राहुल बारेला उन्नीस वर्सी है यह सेल्दा का इसको ले गया है तो उसकी तरपता से तलास करके बम नाला से उसको 25 ने को भिरफ्तार किया था और उसका मेडीकल एक दिन का पिया लिया था उसका मेडीकल नहीं लिया था जोब्यभी स्टाजी तार्यंट को अफ्राद उसके मिदे गया था उसी तारतम में ने ग्यसरी में के चक्रतिसाथ एडिशनल स्री सशिकांत कंदने सर्थ और हमारे स्जोपी सिरी घिर्शी लानाथ सर्थ के मार दर्फ्षन और लिप्डेशन में उसकी तलास हमारी टीम ने एसाई गुंडिया, एसाई सोलंकी, वा स्सी, तीवारी आरक्षत, लोगेस वगेर आधी इसको ने जो टीम बनाई थी, अभी लोगे तलास की, कल उसको पोने जारावदी राती में उसको पकड़ लिया गया चेनपूर्ट, पीपले खुर्द गाउं के पास, और उसे अरेस्ट कर लिया गया है, आज उसको फिर मेडिकल करा के जेया आपके मांगी निया ले, टेस्ट Bureau Report, Dijiana News, Bikan Gow